हेलो दोस्तों, आज हम आपको ऐसे मुश्रूम के बारे में बताना जाएंगे, जिसकी कीमत 30,000 रुपे किलो में बिखता है मुश्रूम से हम सभी लोग परिचित हैं, हमारे आसपास के बादरों में यह आसानी से उदलब रहता है लोग इसकी सबजी पड़ी चाओ से खाते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि मुश्रूम की ऐसे भी किस्म है, जो 30,000 रुपे किलो बिखती है कीमत आपको चौका सकती है, लेकिन इसकी खोजना अपने आप में चुनोती है काफी खत्रों के बिच इसकी तलाश की जाती है, और फिर यह बड़े-बड़े होटलों में पहुंचता है यह दिरलब किस्म का मश्रूम भारते कश्मीर में हिमाले के उचे परवतों पर पाया जाता है गंटों चलने के बाद लोग पहाड़ी पर पहुंचता है और इस मश्रूम को लेकर घर आते हैं उचे पहाड़ों पर इस मश्रूम का मिलना एक लोट्री की तरह है कभी एक किलो भी मिल जाता है, तो कभी एक पाव और कभी तो खाली हाथ भी लोटना पड़ता है कश्मित के स्थानिये लोग इन मश्रूम को गुच्ची करते हैं इनका रंग काला होता है और दिख्र में ऐसा लगता है जैसे मदी मक्यों का छोटा छटा है यह उचाई पर स्थित जंगलों में उकते हैं और बागारों में इनकी काफी मांगे बसंत का महिना शुरू होते ही गुच्ची मश्रूम उकतने लगते हैं साल बर में सिर्फ बसंत ही वो मौसम है कि जिसमें यह उकता है कुछ स्थानिये लोगों का कहना है कि बरसात में बड़े गुच्ची मश्रूम भी मिल सकते हैं यह दुरलब किस्म का मश्रूम सामान्य मश्रूम से सिफ देखने में नहीं, बलकि अन्य मामलों में भी अलग होता है बादरों में हमेशा मिलने वाली मश्रूम तोड़ने के बाद सिधे पैकिंग कर बेचने के लिए भीजे दिये जाते हैं लेकिन इसके साथ ऐसा नहीं है, इस मश्रूम को तोड़ने के बाद सुखाया जाता है, सुखने के क्रम में ये सिकूड कर छोटे हो जाते हैं और इन्हें बादर में बेचा जाता है किसानों को काफी अच्छी कीमत मिलती है कश्मिर की गुच्ची मश्रूम बहुत ही मशूर है, इसकी बहुत ही जादा मांग है भारत और विजेश के 5 स्टार होटलों में इसके अलग-अलग खाने की डिश तयार होती है एक रिपोर्ट के मताबिक गुच्ची मश्रूम ऑनलाइन भी बिकता है इसकी सबसे कम गुच्ची मश्रूम की कीमत 12,000 रुपे प्रती किलो है वो सबसे अच्छी कॉलिटी के मश्रूम 30,000 रुपे के बाव पर भी बिकते हैं कुछ स्थानिय लोग पाड़ों पर जाकर इस मश्रूम के तलाश करते हैं और बेशते हैं इससे होने वाली अतिरिक कमाई से किसानों को काफी सहारा मिलता है हाला कि पाड़ों पर इन मौसमी मश्रूम को खोजना किसी चुनोती से कम नहीं है कई बार किसानों पर जंगली जानूर भी हमला कर देते हैं एक रिपोर्ट के मुदाबिक पहले गुची मश्रूम का इस्तेमाल स्थानिय स्तर पर सबजी के रूप में किया जाता था लेकिन पिछले दश होरशों में इसकी दिमान पुरे विश्व में बड़ी है और कारने इसकी कीमतों में तीजी आई है बारत में पाए जाने वाले इस गुची मश्रूम का 80-90% इसका एक्सपोर्ट किया जाता है दुनिया बर के मश्रूर होटे इससे डिश बनाते हैं